Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। टाटा पावर पे ऑलरेडी हमारे 232 पे टारगेट अचीव हो गए। अगर 232 ब्रेक करेगा तो ही मैं फ्रेश बाइंग दूंगा, वरना नहीं दूंगा, ये भी बताया। अगर स्टॉक 232 का लेवल ब्रेक नहीं कर रहा है तो स्टॉक 215 से लेके 218 के इन बिटवीन ट्रेड करेगा। अगर 230 ब्रेक भी कर रहा है तो 240 का लेवल जो है वहां पे जाके यह रिट्रेस करेगा, जिस वजह से हम लोगों को प्रॉफिट बुकिंग नहीं हो पाएगा, तो हम लोग 232 पे एग्जिट करेंगे। ये अपने पिछले वीडियो में बताया और एग्जिट करवाया। और आज के वीडियो में मैं फ्रेश बाइंग दे रहा हूँ। ऑलरेडी मैं टाटा आ, क्या बोलते हैं अपने अदानी पावर के ऊपर भी आज अपने telegram channel में फ्रेश बाइंग दिया हूँ एंड दीवीस लैब के ऊपर भी मैं फ्रेश बाइंग दिया हूँ आज के अपने telegram channel में। आज मैं फिर से टाटा पावर पे वीडियो इसीलिए अपलोड कर रहा हूँ बिकॉज टाटा पावर अपने प्रीवियस ब्रेकआउट पे है, टाटा पावर अपने ब्रेकडाउन लेवल के इन बिटवीन ट्रेड कर रहा है। जब तक स्टॉक अपना ये वाला 231 का लेवल ब्रेक नहीं करता, जब तक हमें पोजीशन बाइंग नहीं मिलेगी, कंप्लीट टारगेट बाइंग नहीं मिलेगी, जब तक पोजीशन 213 का ब्रेक नहीं करता, जब तक हमें 170 तक का रिवर्सल ट्रेंड देखने को नहीं मिलेगा। एंड मैं पोस्ट करने वाला हूं, जैसे अदानी पावर के ऊपर पोस्ट किया हूं वैसे ही कल लाइव मार्केट में फोर्टीन्थ दिसंबर को मैं पोजीशन देने वाला हूं अपने टाटा पावर के ऊपर कल लाइव मार्केट में कि स्टॉक के अंदर हमें 218 से लेके 215 के इन बिटवीन एंट्री लेनी है। शॉर्ट टर्म टारगेट हमारे स्टॉक के अंदर 232 होंगे, प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट हमारे 255 होंगे। इस बार मैं टारगेट ज्यादा देख रहा हूँ, टारगेट इसीलिए ज्यादा देख रहा हूँ जब स्टॉक ओवर बॉट नहीं हुआ था, स्टॉक फॉल कर रहा था। जब स्टॉक ओवर सोल्ड नहीं हो रहा है, इसका मतलब यह है कि स्टॉक के अंदर बाइंग आ रही है और स्टॉक अपने प्रीवियस सप्लाई जो स्टॉक दिया है उसी सप्लाई के ऊपर स्टॉक रिट्रेस करके फिर से हमें नीचे से रिट्रेस करके हमें टारगेट दे रहा है। तो दोस्तों 218 से लेके 215 तक का हमारा इसमें फ्रेश बाइंग रहेगा, 232 शॉर्ट टर्म टारगेट रहेगा, 255 प्रोफेशनल रहेगा। अगर हम लोग सेफ ट्रेड बुक प्रॉफिट करना चाहते हैं तो 240 में एग्जिट करेंगे। स्टॉक के अंदर अभी ओवरसोल्ड जोन में स्टॉक नहीं है, स्टॉक ऊपर ही जाएगा। अगर ये ओवरसोल्ड जोन क्या है, ओवरबॉट जोन क्या है, कहाँ पे कैसे एंट्री ले सकते हैं पर्सनली, उसके ऊपर मैं already combination of RSI and MACD technical analysis का पहला सीरीज चालू कर चुका हूँ। अपने यूट्यूब चैनल पे भी आपको वीडियो मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हो, और telegram channel में भी आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके वीडियो देख सकते हो। अभी के लिए टाटा पावर के अंदर हमारे बाइंग लेवल्स ये हैं। हमें प्रॉपर हमारे प्रॉपर प्रॉफिट बुकिंग जो प्रोफेशनल होगा वो 232 ब्रेक करना है। अगर नहीं वो ब्रेक कर रहा है तो हमें हमारे प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल जहां से रैली मिला था 194, यहां से रिट्रेस करना है, तो हमें लॉस भी ज्यादा नहीं होगा, प्रॉफिट भी ज्यादा नहीं होगा। अगर नीचे भी जा रहा है, अगर समझो फॉर एन एग्जांपल समझो लेवल 194 का ब्रेक करके जा रहा है, 170 पे एवरेज करेंगे तो 200 के नीचे ओवरऑल एवरेज बनेगा। जो 215 पे एंट्री लिए हैं उधर 240 रुपए तक का हमें प्रॉफिट होगा। बिकॉज हम लोग 170 पे एवरेज करेंगे तो ही हम लोगों को कैपिटल भी ज्यादा लगेगा, क्वांटिटी भी डबल होगा, क्वांटिटी डबल होगा तो एवरेज नीचे होगा, एवरेज नीचे होगा तो प्रॉफिट बुकिंग ज्यादा होगा दोस्तों। तो दैट्स वाई मैं दो हज़ार दो सौ अठारह से लेकर 215 के बीच स्टॉक के अंदर एंट्री दे रहा हूँ। अगर आप अभी तक telegram channel पे नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। मैं अपडेट देता रहूंगा, हर स्टॉक पे अपडेट देता हूं, मैं अपडेट देता रहूंगा एंड वीडियोस अपलोड करके सपोर्ट करता ही रहूंगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा, एनालिसिस समझ में आ रहा है तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो।